सुपर टेस्टी, सॉप्ट एंड भैरी इजी मालपवा त्यार हो जाएगा सिर्फ दो मिनिट में ये भी घर पर बिना चस्नी से और गेहु के आटा से त्यार होगा गेहु के आटा से बनेगा और फूलेगा गब्बर की जसा सच मानिया भाई ये बहुती सब्ट स्पॉंजी और तुला तुला बनेगा तो डेरी किस बत की चलते हैं फटा फट सुरू करते हैं आज का रेसिपी तो इसे त्यार करने के लिए मेरा पास बचे हुए ये पके केले है ये जो केले है और कोई भी खाने के लिए ये नहीं चारा है किमकि ये बहुत ज़्यादा पक चुकी है ये केले से अभी में त्यार करूंगी माल बुआ ये केले का छिलका कर निकाल दूंगी और भी ये केले को में छटा छटा पीस करके ग्राइडिंग जार में डाल दूंगी जोब भी आपका घर में केले आती है ना केले बहुत ज़्यादा बच जाती है और जोब यह ज़्यादा पक जाती है ना कोई भी खाने के लिए नहीं चाती है तो अब आप केले से ये रेसिपी जरूर ट्राइ करेंगे और देखेंगे आपका घर वाला सब चट कर देंगे खाने वाला चीज को क्यों हम वेस्ट करेंगे जिसी तरीका से भी होगा हम इसे खाने के लिए ही त्यार कर लेंगे तो देखिए मैंने सारे कैले का कट कर लिया है अभी एक कैले में में लूँँगी एक कटुरी दूद ये रूम टेंपरेचर वाला धूद है ये दूद कैले को मैं आची तरह से मिक्सिंग जार में घ्राइंडिंग लूँगी तो देखे, त्यार हो गया हैं हमारा केले का पेस्ट, ये सबी को ये बाउल मेंने ट्रांस्पर कर लूँगी, और यहां पर में लूँगी फिर से एक काटूरी दूद, ये Gent दूद में मैं आधा दूद लूँगी, और आधा दूद को बचा कर रख दूँगी, यदि जड़र कटूरी लिया है गयहुके अटा और इसके साथ सथ यह छटा स्पून में मैंने दो स्पून लिया है सुजी यानि की रहुआ इसके साथ सथ मैंने जो दूद को बचा कर रखा था ना यह दूद को डाल दूँगी मेजरमेंट के हिसाब से योदि हम देखेंगे तो यहाँ पर म एक भाग लिया है सुजी दना इसी के साथ साथ यह सुपर टेस्टी और हैनकी लिए कुछ सत लिया है मालपूआ मैं सब थड़ा सा पकाने से मालपूआ का टेस्ट बहती बड़ी आती है और थड़ासा मेंने इलाईची पाउडर भी लिया है अभी मैंने इसमें आठ और त्यार हो गया हमारा मलपव के लिए बेटर इसी तरह का कंसिडनची ताइए आप देख सकती है ना ये कंसिडनची से मलपव एकदम पर्फिक्ट वनेगा तो चलते है क्यास के तरप यहां पर पहले मेंने ओयल को हीट होने के लिए छोड़ दिया था ये हीट ओयल में अभ करेंगे। योदि हम शही मेजरमेंट के साथ बेटर के त्यार करेंगे। तो हम्हार मالपुपुआ एक दम पर्फेक्ट बनेगा। कोई चास्नी त्यार करना नहीं पडेगा। इसी तरह सा यह बहुँत ही शब और संजी वनेगा। योदि आपको चसनी में डुबा कर खाने से आच्छा लेखती है तो आप जोब भी चीनी आठ किया ना इसमें यहां पर चीनी का मेजरमेंट थोड़ा सा कम कर दीजिए और चसनी तेयार करके इसी तरह सा तेयार करके चसनी में डुबा लीजिए ये भी फुलेगा इस तरह से लेकिन जिन्जट क्यों हम इतना करेंगे ये इसी तरह तो बहुती परफेक्ट सप्ट और स्पंजी बना है ना तो ये एक तरफ थोड़ा सा कॉलर चेंज होने के बाद अलट दिया और देखिये इसका कॉलर अभी दुसरे तरफ भी तो हो गया ना गल्डन पारून इसी स्टेज पर हमीसे निकाल लेंगे और देखिये कितना प्यारा कॉलर आया है ये बहुती सप्ट और स्पंजी बना है मैं फिर से आपको एक बर इस तरह से बना कर देखा लिया दोस्तो योद्यापको मेरे आजका रेसिपी आच्छा लगे मुझा जरू लाइक और सब्सक्राइब करके सप्ट कीजिए साथ मैं एक बेल आइक और उससे भी दबा दना ताकि हाँ निव वीडिया आप सबसे पहले देख पाए ये दूसरे बर मालपो अभी देखिए सेमी इसी तरह से फुल रहा है कोई भी दिक्कत नहीं ये मालपो जरू सप्ट स्पांजी और फुला फुला बनेगा देखिए कितना सप्ट बना है ना तो दोस्तो आप पके हुए केले से ये रेसिपी जरू ट्राइ किजिए जब भी आपका घर मां केले बज़ जाती है ना आप ये रेसिपी ट्राइ करके आप घरवाला का मन को खुश कर देंगे और ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा सुपर टेस्टी कितना सप्ट बना है ना कोई भी दिक्कत नहीं सिर्गर का समन में दो मिनिट में त्यार हो गया हमारा मल पुआ तो दोस्तो रेसिपी अच्छा लगे तो मुझे जरू लाइक और सब्सक्राइब करके सपट किजिए तो मिलते हैं फिर एक नए आइडिया के सब तब तक के लिए बाई टेक केर